हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं RPSC की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट, एक नई अपडेट आई है और वो किस प्रकार से विद्यार्थी जो है, जो आने वाले विद्यार्थी है उन पर असर डालेगी। तो आयोग की तरफ से एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी आई है। अब आपके एडमिट कार्ड के साथ रूट मैप चार्ट भी जारी करने वाला है, जिसके जरिए और इसका फायदा जो है वो अन्य जिलों से जो विद्यार्थी आते हैं परीक्षा केंद्रों पे, उनको बहुत ही बड़ा फायदा होने वाला है। तो किस प्रकार से और ये क्या नया रूट मैप चार्ट है, इन सभी के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करके सब्सक्राइब करने के बाद ऑल बेल आइकन के ऊपर भी क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि अगर आप ऑल बेल आइकन के ऊपर क्लिक नहीं करेंगे तो हमारी तरफ से जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन, जो भी लेटेस्ट अपडेट होगी वो आप तक नहीं पहुंच पाएगी। तो इसीलिए सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद ऑल बेल आइकन को भी क्लिक करना ना भूलें। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न भर्ती परीक्षाओं में बैठने वाले अभ्यर्थियों को अब परीक्षा केंद्र का रूट मैप चार्ट भी जारी कर दिया जा रहा है। इसके जरिए से अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र ढूंढने में आसानी रहेगी। फिजियोथेरेपिस्ट की जो परीक्षा हो रही है उनके लिए ये सुविधा जो है वो स्टार्ट की जा रही है, यानी कि जो अभ्यर्थियों को उनके एडमिट कार्ड के साथ ही एक रूट मैप चार्ट भी, यानी कि आप सिंपल भाषा में कहें तो मैप भी दिया जा रहा है। तो किस प्रकार से अभ्यर्थी जो है उस मैप का फायदा उठा सकते हैं, अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं। अभ्यर्थियों द्वारा परीक्षा केंद्र के एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जाने पर ई एडमिट कार्ड के साथ ही परीक्षा केंद्र लोकेशन ट्रेस करने के लिए एक रूट मैप चार्ट भी मिलेगा। अब जैसे ही आप मतलब अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करते हैं तो उस एडमिट कार्ड के साथ ही आपको एक रूट मैप चार्ट भी दिया जाएगा। बहुत सारे अभ्यर्थी अगर डायरेक्ट प्रिंट ले लेते हैं तो जहाँ पर आप प्रिंट करवा रहे हैं उनको बोलिएगा कि ये जो डाउनलोड कर रहे हैं ये मुझे सेंड कर दीजिएगा व्हाट्सएप के जरिए या फिर ईमेल के जरिए, क्योंकि उसी के अंदर आपका रूट मैप चार्ट होने वाला है। साथ ही उस, आप उसकी प्रिंट भी ले सकते हैं। तो इसी तरीके से आपको एडमिट कार्ड के साथ ही परीक्षा केंद्र तक जाने का रूट मैप चार्ट जारी कर दिया जाएगा। आने वाली जितनी भी भर्तियां हैं उनके जब भी एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करेंगे तो आपको RPSC के द्वारा एडमिट कार्ड के साथ ही रूट मैप चार्ट भी दिया जाएगा, जो सीधा आपको परीक्षा केंद्र तक लेके जाएगा। क्योंकि हम सभी को पता है बहुत सारे जो अभ्यर्थी होते हैं जो अन्य जिलों से जब परीक्षा केंद्र जाते हैं, यानी कि मान लीजिए मैं उदयपुर से हूँ और मेरा परीक्षा केंद्र अगर अजमेर आ जाता है तो मुझे अजमेर के बारे में कुछ भी पता नहीं है, फिर बहुत सारे अभ्यर्थियों को परेशानी होती है। और इसी के लिए हमारे आयोग ने, RPSC ने ये एक नई सुविधा स्टूडेंट्स के लिए स्टार्ट की है और इसका फायदा जो है काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा होने वाला है। अब ये किस प्रकार से काम करेगा तो देखिए, आयोग के अधिकारियों के सूत्रों का कहना है कि परीक्षा में बैठने वाले अभ्यर्थियों को प्रदेश में किसी भी जिले में परीक्षा केंद्र आवंटित किया जा सकता है। यानी कि इससे एक और खबर आ रही है कि आपका जो परीक्षा केंद्र है वो पूरे राजस्थान में कहीं भी आ सकता है। ऐसे में नए शहर में अभ्यर्थियों को परीक्षा केंद्र ढूंढने में काफ़ी परेशानी होती है। परीक्षा कंट्रोल रूम पर भी अधिकांश फोन कॉल्स परीक्षा केंद्र की लोकेशन को लेकर ही किए जाते हैं। आयोग के अधिकारियों और सूत्रों का कहना है कि आयोग द्वारा फिलहाल 23 से लेकर 25 तक जो परीक्षा आयोजित की जा रही है उनमें इसकी शुरुआत की जाएगी। और इससे क्या होगा कि जहां पर आपका सेंटर है उस सेंटर के आसपास कोई बड़ी लोकेशन जैसे कि रेलवे स्टेशन हो गया, बस स्टेशन हो गया या फिर और भी कोई लैंडमार्क है बहुत ही बड़ा, तो वहां से लेके आपको आपके परीक्षा केंद्र तक का रूट मैप जो है वो जारी कर दिया जाएगा। तो आप उसके जरिए सीधा ही आपका सेंटर ढूंढ सकते हैं, बिना किसी को पूछे, बिना किसी की मदद लिए आप सीधा ही ढूंढ सकते हैं। साथ ही गूगल मैप्स तो आपके पास है ही, तो गूगल मैप के जरिए भी आप ढूंढ सकते हैं। वैसे RPSC ने नई सुविधा जो है वो शुरू अब की है, लेकिन गूगल पे तो सब कुछ पहले से ही शुरुआत कर दिया गया है। आजकल हर किसी के पास मोबाइल है तो आप आसानी से आपका परीक्षा केंद्र ढूंढ सकते हैं। लेकिन आयोग ने इसके साथ ही एक नई पहल भी शुरुआत कर दी है कि आपके एग्जाम सेंटर जो है वो आपके नज़दीकी जिलों में ना आके राजस्थान के किसी भी जिले में आ सकता है, तो इसके लिए आप तैयार रहिए, तैयार हो जाइएगा। तो ये थी अपडेट RPSC की तरफ से, जो अभी नई एक सुविधा जो है वो शुरू की गई है RPSC के द्वारा। इसी तरीके की लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर आपको ये पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक करके दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ। Thank you so much for watching.